दोस्तो अगर आभी रोईट शर्मा को बहतरिन खिलाडी मानते हैं तो मारी इस वीडियो को लाइक जरू कीज़ेगा दोस्तो भारत और इंगलेंड के बीच खेले जा रहे चोते टेस्ट मकाबले में भारति टीम के शेरों ने इतनी शांदर वापसी करके दिखाई जिसके सामने तो इंगलेंड के खिलाडियों ने घुट नहीं टेक दिये और इस मकाबले में भारत में पूरी तरीके से अपना शिकन जाक कस लिया है तो चलिए दोस्तों बताते हैं आपको चोते दिन के दूसरे सेशन के हाइलाइट्स के बारे में लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है रोईट्चर्मा और विराट कोली में से कौन बहतरीन बल्लेबाज है नीचे कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके ज़रूर बताईएगा दोस्तों भारत और इंगलेड के बीच खेले जा रहे दूसरे टेस्ट मकाबले में अब तक भारती टीम के खिलाडियों ने अपने दमदार प्रदर्शन से इस मकाबले में पूरी तरीके से अपना शिकंजा कसा हुआ है पहले तो इन्होंने इंगलेड के बलेबाजों की नाक में दम कर दिया था और वहीं अब भारती टीम के बलेबाज एक एक करके इंगलेड के गेंद बाजों की पिटा ही लगा रहे है पारती टीम के सूपर स्टार बलेबाज रोई चर्मा एस विकेट का कोई असर नहीं पड़ा उन पर उन्होंने अपनी दमदार पारी को जारी रखते हुए इंगलेड के गेंद बाजों की जम कर धुलाई करी उन्होंने ताबर दोड बलेबाजी करते हुए इस मकाबले में एक बड़ा ही शांदार अध्शतक जड़ दिया था और इसी के साथ उन्होंने एक बहुत ही जबरदस शुरुवात मिल गई थी अब उन्हें इस पिच पर टिके रहना था और इस शुरुवात को एक बड़े स्कोर में तपदील करना था उनके बलेबाजी को देखकर तो ऐसा लग रहा था कि वो आज शतक ये पारी खेल कर इतिहास रच देंगे क्योंकि उनका ये विदेशी सरजमी पर पहला शतक होगा दोस्तों वहीं दूसरे और उनका साथ दे रही थे चेतेशिर पुजारा जिन्होंने शुरुआत में तो काफी तेज गती से रन बनाने शुरु कर दिये थे लेकिन फिर एक बार उन्होंने धीमी गती से बल्लेवाजी करना शुरू कर दिया था वहीं कई बार कुछ गेंदों में फसे हुए नजर भी आ रहे थे वो लागातार इंगलेंड के गेंदवाजों के विरुद संगश कर रहे थे लेकिन वो भी दीरे-दीरे करके 40 रनों से अधिक बना चुके थे और उन्हें अब अर्जश तक ये पारी खेल ले थी दोस्तो भारती टीम का स्कूर एक विकेट खोकर 180 के करीब है और दोनों इंगलेंड की टीम इस मकाबले में पूरी तरीके से इंगलेंड पर कायम हो जाएगा अगर इन दोनों में इससे कोई बलेबाज आउट होता है तो भारती टीम के लिए ज़ादा चिंता जनक बात नहीं होगी क्योंकि अब ये भी भारती टीम के कप्तान विराड कोली, उप कप्तान अजिंका राने और रिशब पंत जैसे तावर तोड़ बल्लेबाज भी मोजूद है जो कि अपनी विस्पूडक बल्लेबाजी से विपक्षी टीम को जड़ से उखाड फेकने की काबिलियत रखते हैं लेकिन दोस्तों आप सभी को क्या लगता है क्या रोई चर्मा इस मकाबले में शतकी पारी खेल सकेंगे या नहीं पीचे कॉमेंट सेक्षिन में कॉमेंट करके जरू बताएगा और ऐसी खबरों के लिए मारी यूट्यूब चैनल को जरू सब्सक्राइब कीजिएगा